तो youtube podcast को लेकर कुछ बहुत ही बड़े अपडेट्स आए हैं जो कि आप सुन के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाओगे। और यहाँ पे कुछ बड़े यूट्यूबर्स जो हैं आपको बहुत ही गलत गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, लेकिन आप जो है इन अपडेट्स को देखने के बाद खुद समझ जाओगे कि आखिर आने वाले टाइम में youtube करने क्या वाला है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो youtube podcast के जो हेड है काइचक, उन्होंने हॉटपॉट समिट के अंदर ये अनाउंसमेंट किया है कि जल्दी आपको youtube म्यूजिक के अंदर podcast का नया फीचर देखने को मिलेगा, जहाँ पर जो व्यूअर है या जो लिसनर है वो वीडियो और ऑडियो दोनों ही फॉर्मेट में podcast को सुन पाएंगे। इसके अलावा आप जो है podcast को सुनते समय youtube म्यूज़िक एप्लीकेशन को मिनिमाइज़ कर सकते हो। अगर आप जो है फ़ोन को लॉक भी कर लोगे तो भी बैकग्राउंड में आप जो है podcast को ईजिली सुन पाओगे। साथ ही वीडियो podcast देखते समय अगर आपको ये लगता है कि आपको इस वीडियो podcast की सिर्फ ऑडियो सुननी है तो वहाँ पर आपको ये भी ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर आप जो है वीडियो podcast को ऑडियो podcast में चेंज कर पाओगे। इसके अलावा youtube podcast के अंदर तीन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा फोकस होगा। पहला ऑडियो के एक्सपीरियंस पे, दूसरा बैकग्राउंड लिसनिंग पे और तीसरा लाइब्रेरी कंट्रोल पे। इसके अलावा जो दूसरा अपडेट है ना वो बहुत ही बड़ा अपडेट है। तो इसके अंदर youtube पे, podcast पे और youtube म्यूज़िक पे जल्दी आपको ऑडियो एड सुनने को मिलेंगे। तो जैसे आपने एफएम या रेडियो सुना होगा तो जब भी वहाँ पे कोई गाना बजता है तो उस गाने के बाद जो है आपको कोई ना कोई ऑडियो एड सुनने को मिलती है। तो ठीक उसी तरीके के ऑडियो एड्स आपको youtube पे, podcast पे और youtube म्यूज़िक के ऊपर सुनने को मिलेगी, जो कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा अपडेट है। और इन ऑडियो एड्स के थ्रू जो क्रिएटर्स हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, उनको कमाई भी होगी। और आने वाले टाइम में ऐसी बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि जो भी आप podcast youtube पे अपलोड करोगे वही सेम podcast आपको youtube म्यूज़िक पे भी देखने को मिलेगी। तो आप youtube से भी पैसे कमा पाओगे और साथ में आप जो है youtube म्यूज़िक से भी पैसे कमा पाओगे। इसके अलावा बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन है कि क्या हम youtube के ऊपर ऑडियो podcast अपलोड कर पाएंगे। तो देखिए, वीडियो podcast तो आप अपलोड कर ही पाओगे और बहुत सारे लोग जो है पहले से वीडियो podcast अपलोड भी कर रहे हैं। लेकिन जब बात आती है ऑडियो podcast की तो आप जो है ऑडियो podcast को भी अपलोड कर पाओगे, लेकिन आप डायरेक्टली जो है ऑडियो फाइल को youtube पे अपलोड नहीं कर पाओगे। आपको जो है अपनी ऑडियो फाइल में एक कवर फोटो लगाना पड़ेगा, ठीक है, और उसके साथ जो है आपको अपनी ऑडियो फाइल को youtube पे अपलोड करना पड़ेगा एम पी फोर बना के, और इस हिसाब से जो है आप अपनी ऑडियो podcast को भी youtube पे अपलोड कर पाओगे। और साथ ही youtube और youtube म्यूज़िक के अंदर आपको ऑडियो की क्वालिटी पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पे इस पे भी काम चल रहा है। अब इसके अलावा कुछ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो youtube podcast के अंदर आप जो है मल्टीपल प्लेलिस्ट बना सकते हो। जितनी भी आपकी सीरीज़ है उन सभी सीरीज़ के लिए आप जो है अलग अलग प्लेलिस्ट बना पाओगे और उन सभी प्लेलिस्ट को आप जो है podcast के टैब से मैनेज कर सकते हो। और यहाँ पे जितने भी podcast के प्लेलिस्ट होंगे ना, उसके आप ऊपर आपको छोटा सा जो है podcast का आइकन भी देखने को मिलेगा। और जब भी आपकी जो है कोई podcast वाली प्लेलिस्ट को प्ले करेगा तो वहाँ पे जितने भी एपिसोड आपके उस प्लेलिस्ट के अंदर होगी तो वो बारी बारी से ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे प्ले होती जाएगी। जैसे पहला एपिसोड खत्म हुआ तो ऑटोमेटिकली दूसरी जो एपिसोड है वो चलने लगेगी। तो इस तरीके से जो है आपका podcast काम करेगा। और इसी तरीके से जो है youtube म्यूज़िक के ऊपर भी आपका जो podcast है वो आने वाले टाइम में इस तरीके से काम कर सकता है। इसके अलावा जब podcast का फीचर पूरी तरीके से रोल आउट हो जाएगा तो आप लोग जो है youtube dot com slash podcast पर जाके जितने भी podcast हैं उससे आप जो है देख भी सकते हो और सुन भी सकते हो। तो अभी ये जो लिंक है वो वर्किंग में नहीं है क्योंकि जो podcast का फीचर है वो पूरी तरीके से रोल आउट नहीं हुआ है। और इसी के साथ जो भी वीडियो podcast होगी ना उसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिससे आप लोग जो है वीडियो podcast को ऑडियो podcast की तरह सुन पाओगे। साथ ही youtube स्टूडियो में जो podcast का ऑप्शन है ना उसको लेकर काफ़ी ढेर सारे यूट्यूबर्स ये बोल रहे हैं कि इस ऑप्शन को देने का कोई बेनिफिट नहीं है, जबकि सभी यूट्यूबर्स ये जानते हैं कि जब भी youtube कोई फीचर देता है, कोई भी ऑप्शन देता है तो बहुत ही सोच समझ के देता है। तो अगर youtube ने जो है podcast का ऑप्शन अगर आपको दिया है तो जाहिर सी बात है कि वो आपके लिए या फिर youtube के लिए कुछ ना कुछ नया प्लान कर रहा है लॉन्ग टर्म के लिए। तो अभी ये जो फीचर है वो टेस्टिंग में चल रहा है, सिर्फ एक या दो परसेंट लोगों को मिला है और सबसे पहले इंडिया के अंदर मुझे ही टेस्ट करने के लिए मिला था। तो जब ये फीचर पूरी तरीके से रोल आउट हो जाएगा तो उसके बाद सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि इस फीचर के अंदर जो है क्या क्या नई चीज़ें हैं और किस तरीके से ये काम करने वाला है। और अभी से इसके बारे में काफ़ी कुछ बोलना वो सही नहीं है। जो लोग जो है जाके कुछ भी जो है कहीं से भी कुछ भी उठा के जो है वीडियो बना देते हैं, कोई भी रिसर्च वगैरह नहीं करते, तो उनको सिर्फ यही कहना है कि थोड़ी सी रिसर्च कर लिया करो और ऐसे ही आप जो है किसी फीचर्स के बारे में गलत नहीं बोल सकते। वैसे इससे मेरा कोई पर्सनली बेनिफिट है नहीं। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।